उदयपुर में आज क्या कुछ हुआ आप देखिए हमारे साथ। शहर में हुई चाकूबाजी में घायल देवराज की सोमवार शाम को इलाज के दौरान मौत हो गई। देर रात प्रशासन ने शव को परिजनों को सुपुर्द कर दिया, जिसके बाद मंगलवार को सुबह अंतिम यात्रा उसके पैतृक निवास से अशोकनगर शमशान पहुँची। शवयात्रा में कई शहरवासी भी सम्मिलित हुए और देवराज अमर रहे के नारे लगाते रहे। इस दौरान कई लोगों की आँखें नम भी हो गई। भारी पुलिस बल के बीच अंतिम यात्रा निकाली गई। कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच मृतक छात्र का अंतिम संस्कार। शहर में शांति और कानून व्यवस्था कायम। जनजीवन सामान्य, सड़कों पर आवाजाही निर्बाध। सांसद डॉक्टर मन्नालाल रावत, शहर विधायक ताराचंद जैन, उदयपुर ग्रामीण विधायक फूल सिंह मीणा, उप महापौर पारस सिंघवी सहित बड़ी संख्या में जनप्रतिनिधि एवं आमजन शामिल हुए। अंतिम यात्रा में प्रशासन और पुलिस ने किए माकूल सुरक्षा बंदोबस्त। आईजी अजयपाल लांबा, एसपी योगेश गोयल, एडीएम प्रशासन दीपेंद्र सिंह, एडीएम सिटी राजीव द्विवेदी सहित बड़ी संख्या में अधिकारी भी रहे तैनात। उदयपुर के प्रतापनगर थाना क्षेत्र के बैदवास स्थित आशापुरा माताजी मंदिर की सराय में पेड़ पर युवक की लाश लटकी हुई मिलने से सनसनी फैल गई। युवक का नाम धनपाल सिंह देवड़ा बताया जा रहा है। युवक की लाश मिलने की सूचना पर प्रतापनगर थाना पुलिस मौके पर पहुँची है। वहीं एफएसएल और डॉग स्क्वाड की टीम भी मौके पर पहुंचेगी। पुलिस अब जाँच में जुटी है कि युवक ने आत्महत्या की है या उसकी हत्या कर शव को लटकाया गया है। नीले अंबर पर काले बादल छाए रहे। जानकारी के अनुसार शहर में मानसून की बरसात पृथक पृथक खंडों मामूली बरसात दर्ज की गई है। इससे शहर की झीलों में पानी की आवक नहीं हुई है। इसी कड़ी में मंगलवार को लेकसिटी के आसमान पर काली घटाएँ छाए रही। दिन भर गर्मी व उमस से लोग परेशान रहे। शहरवासी दोपहर तक बरसात का इंतजार करते रहे। अमरकजी महादेव मंदिर पर ठंडी राखी का मेला प्रशासन ने कानून व्यवस्था के तहत कैंसिल करवाया। जानकारी के अनुसार प्रतिवर्ष ठंडी राखी के दिन पर पारंपरिक मेले का आयोजन होता आया है। शहर में चाकूबाजी की घटना में घायल छात्र देवराज के निधन होने के बाद मंगलवार सुबह देवराज का अंतिम संस्कार किया गया। लेकसिटी में तनावपूर्ण माहौल को देखते हुए प्रशासन की ओर से अम्बेरी में प्रतिवर्ष राखी के दूसरे दिन ठंडी राखी के मेले का आयोजन होता है। इस मेले में उदयपुर शहर के अलावा आसपास के गाँव के लोग बड़ी संख्या में मेला स्थल पर आते हैं। मेला स्थल पर ऐतिहासिक अमरकजी महादेव में दर्शनों का लाभ लेते हैं एवं मेला स्थल पर लगे बाजार से अपने मनपसंद की वस्तुएँ खरीदते हैं। मेला स्थल पर चक्री और डॉलर का लुत्फ को उठाते हैं। शहर में तनाव के माहौल को देखते हुए प्रशासन की ओर से एहतियात के तौर पर अमरकजी महादेव की ठंडी राखी के मेले को कैंसिल करवाया गया।
मेले को कैंसिल होने से मेले में लगे चक्री डॉलर आदि उपकरण खुलवाए गए एवं बाजार में लगी हुई दुकानें बंद करवाई। इसी कड़ी में ठंडी राखी के दिन आसपास के लोग मेला स्थल पर पहुंचे, लेकिन मेला कैंसिल होने पर उन्हें निराशा हाथ लगी। दर्शनार्थियों को महादेव के दर्शनों का लाभ लिया। ठंडी राखी के दिन मेवाड़ की आदिवासी लोक नाट्य पारंपरिक 40 दिवसीय गवरी शुरू होती है, लेकिन ठंडी राखी के दिन पंचक होने से गवरी पाँच दिन बाद शुरू होगी। पीसीसी चीफ डोटासरा ने केंद्र सरकार और राज्य सरकार पर हमला बोलते हुए एससी एसटी आरक्षण मुद्दे सहित कई मुद्दों पर हमला बोला। पीसीसी में मीडिया से बात करते हुए कहा कि देश के हालात खराब है, केंद्रीय एजेंसी को दुरुपयोग किया जा रहा है, हमारे नेता इनका मुकाबला कर रहे हैं, संविधान खतरे में है। राजीव गांधी ने कई काम किए, वो भी बिना सत्ता के लालच के किए। मोदी सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि अभी दो स्टेट के चुनाव करवा रहे हैं, बाकी के क्यों नहीं, उपचुनाव नहीं करवा रहे हैं। एससी एसटी आरक्षण मुद्दे पर भारत बंद पर डोटासरा ने कहा कि ये हालात क्यों बन रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर सरकार से अपना स्टैंड क्लियर नहीं किया, इसी से ये हालात बन रहे हैं। कांग्रेस का स्टैंड ये है कि हमारी पार्टी संविधान से मिले एससी एसटी आरक्षण का समर्थन करती है। स्वच्छता हमारे लिए सर्वोपरि है, लेकिन कार्यालयों में इस पर फोकस नहीं है। हमें इस पर जोर देना होगा। आगामी छह माह हमारा फोकस स्वच्छता पर रहेगा। शिक्षा विभाग और पंचायती राज विभाग मिलकर इस पर काम करेंगे। शिक्षा एवं पंचायती राज मंत्री मदन दिलावर ने शिक्षा संकुल में आयोजित शिक्षा एवं पंचायती राज मंत्रालय के अधिकारियों की अलग अलग समीक्षा बैठक में अधिकारियों से ये बात कही। मंत्री दिलावर ने कहा कि 2 अक्टूबर से विशेष स्वच्छता अभियान चलाया जाएगा, जिसमें शिक्षा एवं पंचायती राज मिलकर काम करेंगे। स्कूलों में अभिभावकों की बैठक आयोजित कर प्लास्टिक और पॉलीथीन का उपयोग नहीं करने के लिए प्रेरित किया जाएगा। अभियान को प्रभावी रूप से पूरे प्रदेश में चलाने के लिए प्रभावशाली लोगों को ब्रांड एम्बेसडर बनाया जाएगा, जो अपने अपने क्षेत्र में लोगों को प्लास्टिक और पॉलीथीन का बहिष्कार करने के लिए काम करेंगे। साथ ही जिला स्तर पर रैंकिंग की योजना बनाई जाएगी, जिसमें प्लास्टिक और पॉलीथीन का कम से कम उपयोग करने के आधार पर जिलों की रैंकिंग के आधार पर चयन कर पुरस्कृत किया जाएगा। मंत्री मदन दिलावर ने दोनों ही बैठकों में अधिकारियों को प्लास्टिक और पॉलीथीन का उपयोग बिल्कुल भी नहीं करने की शपथ दिलाई।
इस रात की सुबह नहीं होती जब तक हाथ में उसकी गर्माहट नहीं होती। चाय का प्याला अखबार साथ पुराना है, मिट्टी से जोड़ता है। खबरों की खुशबू से सारा घर महकता है, हर रंग में ढला कहानियों से किस्सों तक ले जाता है बेरोक टोक देश के हर हिस्से तक। ये हकीकत का आईना है, ख्वाबों को सच करके दिखाता है। Dainik Navajyoti आपके लिए, आपके साथ।
ये थे आज के मुख्य समाचार। विस्तार से जानने के लिए पढ़ते रहिए Dainik Navajyoti.
Dainik Navajyoti के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और ताज़ा अपडेट के लिए बेल आइकॉन दबाएँ।